इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ineligible itc और ब्लॉक क्रेडिट के बारे में। ineligible itc का मतलब है हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो हमारे पास टैक्स इनवॉइस है, हम बिजनेस यूज के लिए कुछ सामान खरीद रहे हैं, हमने पेमेंट कर दिया है अपने क्लाइंट को और उसने टैक्स का पेमेंट गवर्नमेंट को कर दिया है, हमें गुड्स या सर्विसेज रिसीव हो गया, तो सारी कंडीशन फुलफिल्ड है, फिर भी मुझे कुछ कुछ चीजों का input tax credit नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए आपको नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए और आपकी क्वेरी क्या है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो से। मैंने एक कैरेक्टर लिया है जेठालाल। जेठालाल ने अपना बिजनेस शुरू किया और बड़ा ही शानदार ऑफिस कंस्ट्रक्ट कराया। अब ऑफिस तो कंस्ट्रक्ट हो गया, तो जेठालाल ने सोचा कि क्यों ना मोटर कार खरीद लिया जाए, कुछ अच्छी शानदार सी गाड़ी खरीद लिया जाए। अब ऑफिस भी कंस्ट्रक्ट हो गया, मोटर कार भी उन्होंने खरीद लिया, तो अब सबको पार्टी तो देना बनता है। तो उसने सोचा क्यों ना मैं केटरिंग सर्विस ले लूं, इतनी बड़ी शानदार पार्टी होगी तो केटरिंग सर्विस लेना बनता है। अब लोग दूर दूर से आ रहे थे, कुछ शहरों से आ रहे थे अपने ही जेठालाल के, तो उसने सोचा ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस भी तो लगेगा, अब इतने लोग आएंगे, जेठालाल थोड़ा टिप टॉप तो लगना चाहिए, इसलिए उसने सोचा क्यों ना मैं जावेद हबीब से ब्यूटी का ट्रीटमेंट करवा लेता हूँ। फिर उसके बाद इतने लोग आएंगे तो जगह तो होना चाहिए ना उनको रखने के लिए, तो उसने सोचा क्यों ना मैं किसी क्लब का मेंबरशिप ले लूं, तो उसने कंट्री क्लब का मेंबरशिप ले लिया। फिर उसने सोचा कोविड का माहौल है, कोविड का माहौल है तो इंश्योरेंस ले लेता हूँ, क्योंकि इतने लोग आएंगे तो कोविड का खतरा बढ़ जाएगा, तो उसने इंश्योरेंस लिया। और फिर उसके बाद उसने सोचा कि फ्री सैंपल जो है मैं अपने क्लाइंट को दे दूंगा, क्योंकि इतने लोग आएंगे तो अपना प्रमोशन भी करना चाहिए, तो फ्री सैंपल क्लाइंट को दे दिया, गिफ्ट अपने रिलेटिव को दे दिया। और कुछ कुछ लोग आए और उस उन लोगों ने उनका कुछ स्टॉक डिस्ट्रॉय कर दिया। तो ये कहानी है हमारे ब्लॉक क्रेडिट की। अगर आपको ये कहानी याद रहती है तो आपका ब्लॉक क्रेडिट क्लियर क्लियर हो जाएगा। तो बेसिकली हम एक एक चीजों में जाते हैं, हमें ऊपर ऊपर तो पता चल गया कि ये सारी चीजों में ब्लॉक क्रेडिट है, हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं मोटर कार के बारे में।
तो मोटर कार में मोटर व्हीकल और conveyance used for transport of person having sitting capacity, जहां पर सिटिंग कैपेसिटी तेरह परसेंट या उससे कम है, तेरह परसेंट या उससे कम है तो आईटीसी नहीं मिलेगा। अगर तेरह परसेंट से ज्यादा है तो आईटीसी मिल जाएगा। अगर सपोज कीजिए मैं अपने एम्प्लॉय के ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक बस खरीदती हूँ और जिसका सिटिंग कैपेसिटी तेरह परसेंट से ज्यादा है तो मुझे आईटीसी मिल जाएगा। लेकिन अगर तेरह परसेंट से कम है, जैसे मैं अपने ट्रांसपोर्ट के लिए मैंने सोचा एक कार खरीद लेती हूँ बिजनेस के नाम से, तो उसका आईटीसी मुझे नहीं मिलेगा। मैं एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हूँ, मुझे उसका आईटीसी नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं एक्सेप्शनल केसेस के। ऑब्वियसली एक्सेप्शन हर जगह होते हैं। अगर मैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स के लिए यूज कर रही हूँ, अगर मैं सप्लाई कर रही हूँ अदर व्हीकल और कन्वेयंस, या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर का काम कर रही हूँ, या मोटर ट्रेनिंग स्कूल है मेरा, अगर मैं मोटर ट्रेनिंग स्कूल है मेरा तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। सपोज कीजिए मैं गाड़ी चलाने का ट्रेनिंग देती हूँ तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। अगर मैं पैसेंजर का ट्रांसपोर्ट करती हूँ, जैसे ओला यूबर, उसके नाम पे गाड़ी है, ओला यूबर के नाम पे, उसका पर्पस क्या है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर, तो उसको क्रेडिट मिल जाएगा। अगर मेरा गाड़ी सप्लाई करने का काम है, जैसे मैं होंडा सिटी सप्लाई करती हूँ तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। अगर मैं गुड्स का ट्रांसपोर्ट करती हूँ, जैसे मेरे पास ट्रक है, मैं गुड्स का ट्रांसपोर्ट कर रही हूँ, उस केस में मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। तो एक्सेप्शन हर जगह है। अब आगे देखते हैं आगे क्या क्या क्रेडिट हमें मिलेंगे और क्या क्रेडिट हमें नहीं मिलेंगे। अब बात करते हैं वेजल एंड एयरक्राफ्ट के बारे में। वेजल और एयरक्राफ्ट में भी आईटीसी नहीं मिलता है, लेकिन इसका एक्सेप्शनल केसेस है। अगर मैं वेजल खरीदती हूँ, एयरक्राफ्ट खरीदती हूँ तो मुझे आईटीसी नहीं मिलेगा, लेकिन अगर मैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स का मेरा पर्पस है तो मुझे मिल जाएगा। अगर मैं उसका सप्लाई करती हूँ, जो भी वेजल है, एयरक्राफ्ट है, या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर है, या ट्रेनिंग देती हूँ फ्लाइंग में, नेविगेशन में, अगर मैं ट्रेनिंग देती हूँ कि कैसे एयरक्राफ्ट को फ्लाई करना है तो मुझे मिल जाएगा। अगर मैं प्राइवेट जेट लेती हूँ अपने लिए, मेरा skillshort एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, लेकिन हम लोग पढ़ाते हैं, हम लोग हम लोग ट्रेनिंग फ्लाइंग पे नहीं देते, तो मुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या आप ये सब करते हो, क्या आप ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स करते हो, क्या आप वेसल एयरक्राफ्ट का सप्लाई करते हो, क्या आप पैसेंजर का ट्रांसपोर्टेशन करते हो? अगर ये सारी चीजें आप नहीं करते तो आपको वेसल और एयरक्राफ्ट में नहीं मिलेगा क्रेडिट। अब आगे चलते हैं और देखते हैं।
अब बात आती है general insurance servicing repair and maintenance. हमने बात किया था मोटर कार खरीदने का, अब मोटर कार मेंटेन करने का या वेसल एयरक्राफ्ट मेंटेन करने का, क्या उसमें हमें क्रेडिट मिलेगा? अगर मैं जनरल इंश्योरेंस कराती हूँ, रिपेयर एंड मेंटेनेंस कराती हूँ अपने मोटर कार का, तो क्या मुझे क्रेडिट मिलेगा? तो क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन एक्सेप्शन are there. क्या एक्सेप्शन है? Received by taxable person, manufacturer of same, supply of general insurance service for same. Suppose कीजिए मुझे रिसीव हो रहा है और मैं गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग करती हूँ। अगर मैं गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग करती हूँ और मैंने गाड़ी का जनरल इंश्योरेंस कराया तो उस केस में मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। अगर सपोज कीजिए मैं जनरल इंश्योरेंस का ही सर्विस देती हूँ और मैं जनरल इंश्योरेंस किसी थर्ड पार्टी से करवा रही हूँ तो उस केस में मुझे क्रेडिट मिल जाएगा। लेकिन एक्सेप्शन क्या है? एक्सेप्शन ये है कि आपको यूज फॉर स्पेसिफाइड पर्पस, अगर आपका ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स का बिजनेस है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर का बिजनेस है, मोटर ट्रेनिंग स्कूल है आपका और आप सप्लाई करते हो कार का, जो स्पेसिफाइड पर्पस हमने बात किया था कि मेरा transportation of goods, transportation of passenger, तो ये केस में आपको मिल जाएगा क्रेडिट। तो generally credit general insurance service repair and maintenance of motor car का नहीं मिलता है, नहीं मिलता है। लेकिन किस केस में मिलता है? अगर मैं खुद मोटर कार की मैन्युफैक्चरर हूँ या मैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स में, पैसेंजर में या मोटर ट्रेनिंग स्कूल, ये सारी चीज में इन्वॉल्व हूँ तो मुझे मिल जाएगा। तो ये हमें बात ध्यान रखनी है। अब हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं क्या है। I T C available नहीं है leasing, hiring, renting motor car, vessel, aircraft. अगर मैं लीज पे देती हूँ, हायर पे देती हूँ, रेंट पे देती हूँ, ठीक है, लेती हूँ, सॉरी रेंट पे लेती हूँ, लीज पे लेती हूँ, हायर पे लेती हूँ, तो मुझे I T C नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं inward supply use for making outward supply, अगर मैं सेम लाइन ऑफ बिजनेस में हूँ, जैसे कि ओला यूबर, ओला यूबर क्या करता है कि उनका सेम लाइन ऑफ बिजनेस ही है, ठीक है, लीजिंग और हायरिंग पे देता भी है, तो अगर वो लेगा लीज हायरिंग हायरिंग पे तो उसको क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि वो सेम लाइन ऑफ बिजनेस पे है। लेकिन अगर मैं यूज कर रही हूँ पर्पस स्पेसिफाइड, जैसे transportation of goods, transportation of passenger, जैसे आपका मोटर ट्रेनिंग स्कूल, जैसे मोटर ट्रेनिंग स्कूल को चलाने के लिए मैंने गाड़ी को भाड़े पे लिया है, लीज पे लिया है, तो उस केस में मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि मेरा स्पेसिफाइड पर्पस है। जो पर्पस स्पेसिफाइड, जैसे ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स का काम कर रही हूँ, ट्रक भाड़े पे ले रही हूँ, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर का काम कर रही हूँ, तो उस केस में मेरे को क्रेडिट मिल जाएगा।
तो एक बार मैं नटशेल में आपको समझाना चाहती हूँ कि मोटर कार का मोटर कार का जनरली हमें क्रेडिट नहीं मिलता है। अगर मोटर कार की हम बात करें तो हमें क्रेडिट नहीं मिलता है, लेकिन अगर मेरा सिटिंग कैपेसिटी तेरह से कम है, तेरह या तेरह से कम है तो मुझे नहीं मिलेगा, लेकिन तेरह से ज्यादा सिटिंग कैपेसिटी है तो मुझे मिल जाएगा। तो एक कंफ्यूजन ये रहता है कि मैं बिजनेस के लिए यूज कर रही हूँ मोटर कार, लेकिन तेरह परसेंट से कम कैपेसिटी और मेरा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, मैं skillshort हूँ, मैं बच्चों को ट्रेन करती हूँ, तो क्या मुझे क्रेडिट मिलेगा? नहीं, मुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरे को क्रेडिट तभी मिलेगा जब मैं transportation of goods, transportation of passenger, motor training school और सप्लाई कर रही हूँ, तब मेरे को क्रेडिट मिलेगा। अब मैं जनरल इंश्योरेंस का भी मोटर कार का क्रेडिट नहीं ले सकती अगर मैं ये चारों काम नहीं करती या मैन्युफैक्चर नहीं करती हूँ। मैं repair and maintenance of motor car का भी नहीं ले सकती, ठीक है। अगर मेरा तेरह परसेंट से ज्यादा कैपेसिटी का है, जैसे एक बस मैंने लिया, खरीदा या किराए पे लिया और वो तेरह परसेंट से ज्यादा कैपेसिटी का है तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज की कि नेक्स्ट क्या चीज का हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा। बात करते हैं केटरिंग के बारे में। तो आईटीसी क्या क्या चीजों में अवेलेबल नहीं है। अगर आप फूड एंड बेवरेजेस का बात करें तो आईटीसी अवेलेबल नहीं है। जैसे सपोज कीजिए मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं, मैंने उनको डोमिनोज से खरीद के पिज्जा मंगा के दिया और उन, उनको पार्टी दी डोमिनोज का पिज्जा मंगा के, तो क्या डोमिनोज का पिज्जा का क्रेडिट मुझे मिल जाएगा? नहीं, फूड एंड बेवरेजेस का क्रेडिट नहीं मिलता। हेल्थ सर्विसेज का क्रेडिट नहीं मिलता। आउटडोर केटरिंग, अगर मैंने बहुत धूमधाम से skillshort का फिफ्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया और सब स्टूडेंट लोग को बुलाया और केटरिंग सर्विसेज सबसे अच्छे केटरर गणपति से लिया, तो क्या मुझे उसका क्रेडिट मिलेगा? नहीं, नहीं मिलेगा। ब्यूटी ट्रीटमेंट, सपोज मैंने अपने यहाँ रिसेप्शनिस्ट रखा, उसके बालों को स्ट्रेटन कराया, क्या मुझे क्रेडिट मिलेगा? नहीं, मुझे नहीं मिलेगा। कॉस्मेटिक एंड प्लास्टिक सर्जरी में मिलेगा नहीं, और लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस में भी मुझे क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन देखिए सब चीज का एक्सेप्शनल केसेस है। क्या एक्सेप्शनल केसेस है देखते हैं। When inward supply of goods and services of particular category is used by a registered taxable person for making an outward supply. इसका मतलब क्या है? Same line of business. Suppose कीजिए सपोज कीजिए मेरा केटरिंग का ही काम है और मैंने किसी सब केटरर से, कोई और केटरर से सर्विस लिया, तो मुझे क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि मैं सेम लाइन ऑफ बिजनेस में हूँ। जैसे सपोज कीजिए गणपति गणपति ने किसी केटरर से सर्विस लिया, कोई और केटरर से, क्योंकि उसका थोड़ा एम्प्लॉय स्ट्रेंथ कम पड़ गया था, एम्प्लॉय लोग कम पड़ गए, तो दूसरे के यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे उसने एम्प्लॉय ले लिया, तो उस केस में उसे क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि सेम लाइन ऑफ बिजनेस है। जहां पर सेम लाइन ऑफ बिजनेस होगा वहां क्रेडिट मिल जाएगा ये सारे केसेस में, ठीक है। अब सपोज कीजिए मैं खुद जावेद हबीब हूँ, मैंने ब्यूटी प्रोडक्ट खरीदा या मैंने एम्प्लॉयज को अपना ट्रेन कराया, ब्यूटी ट्रीटमेंट में ट्रेनिंग दी, तो उस केस में मुझे क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि मैं उसी बिजनेस में हूँ, ब्यूटी ट्रीटमेंट के बिजनेस में हूँ। अच्छा, अब एक्सेप्शन क्या है? Such goods and services when provided by an employer to its employee under a statutory obligation. अब हो सकता है हेल्थ इंश्योरेंस किसी किसी फैक्ट्री में कराना पड़े, एम्प्लॉयर का एम्प्लॉय को कराना, मतलब एम्प्लॉय का एम्प्लॉयर को कराना पड़े हेल्थ इंश्योरेंस। ऐसा होता है कि कुछ कुछ फैक्ट्री बहुत हजर्डियस चीजें बनाती है जिस कारण हेल्थ को नुकसान पहुंच सकता है, तो हेल्थ इंश्योरेंस लेना जरूरी होता है, उस केस में क्रेडिट मिल जाएगा। हो सकता है किसी किसी चीज में किसी किसी आ, आ, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वहां पर खाना देना कंपल्सरी हो अपने एम्प्लॉइज को, ठीक है, अब एम्प्लॉइज के लिए कैंटीन फैसिलिटी मेंटेन करना कंपल्सरी हो, तो उस केस में क्रेडिट मिल जाएगा। अगर कोई लॉ कोई लॉ आपको बोल रहा है वो करने के लिए, तो आपको क्रेडिट मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे क्रेडिट फूड एंड बेवरेजेस का आप जब भी देखोगे फूड एंड बेवरेजेस अपनी पी एल में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा उसका। आउटडोर केटरिंग कर रहे हो नहीं मिलेगा, ब्यूटी ट्रीटमेंट का नहीं मिलेगा। Exceptional cases are always there. अगर सेम लाइन ऑफ बिजनेस है, अगर स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है कि ये कराना ही पड़ेगा, कोई लॉ आपको बोल रहा है कि आपको एम्प्लॉइज के लिए करना ही पड़ेगा, तब आपको उसका क्रेडिट मिल जाएगा। तो हमको समझ में आ गया ये सारी चीजों का क्रेडिट हमें नहीं मिलता है। अब आगे चलते हैं और आगे बात करते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं फ्री सैंपल गिफ्ट और डिस्ट्रॉय हो गया जो सामान, स्टॉक डिस्ट्रॉय के बारे में। तो बेसिकली आईटीसी अवेलेबल नहीं है, गुड्स लॉस्ट, अगर आपका गम गया गुड्स, चोरी हो गया, आपने राइट ऑफ कर दिया या आपने गिफ्ट की तरह दे दिया या फ्री सैंपल की तरह डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो ये सारी चीजों में आईटीसी अवेलेबल नहीं है। अब पूछो क्यों? इस इसका रीजन ये है, जब कुछ चोरी हो जाता है, क्या आप आउटपुट पे टैक्स देते हो? चोर को बोलते हो यार मेरे को टैक्स दे मैं गवर्नमेंट को दूंगा? नहीं। तो जहां पर आप आउटपुट टैक्स पे ही नहीं कर रहे हो तो आपको आईटीसी क्यों मिलेगा? आईटीसी तो तभी मिलना चाहिए ना जब आप आउटपुट टैक्स पे करो। अगर आपका चोरी हो गया, आपने राइट ऑफ कर दिया, आपने गिफ्ट के तरह बांट दिया, आप अपने रिलेटिव को थोड़ी ना बोलेंगे यार आउटपुट टैक्स दो। तो जहां पर आप आउटपुट टैक्स नहीं पे कर रहे हो आपको input tax credit मिलेगा ही नहीं। ओके, तो इस केस में आपको input tax credit अवेलेबल नहीं है। अगर आप फ्री सैंपल की तरह बांट कर रहे हो बांट रहे हो, लॉस्ट हो जा रहा है, तो ये सारी चीजों में आपको आईटीसी नहीं मिलेगी। अब हम आगे बात करते हैं और देखते हैं।
और क्या क्या चीजें हैं जिसमें हमें नहीं मिलेंगे। I T C not available on club membership और हेल्थ एंड फिटनेस। तो बेसिकली क्लब मेंबरशिप में आपको आईटीसी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि एक तरह का ये थोड़ा पर्सनल हो जाता है, डायरेक्टर अपने पर्सनल यूज के लिए भी क्लब मेंबरशिप लेते हैं, तो इसका ज्यादातर बिजनेस यूज होना मुश्किल है, तो इसलिए उसे ब्लॉक कर दिया गया। ठीक है, क्लब मेंबरशिप को ब्लॉक कर दिया गया, हेल्थ एंड फिटनेस को ब्लॉक कर दिया गया। When inward supply of goods or services of a particular category is used by a registered taxable person for making outward supply of same category. अगर इनवर्ड सप्लाई यूज हो रहा है आउटवर्ड सप्लाई देने के लिए, मतलब सेम लाइन ऑफ बिजनेस है, मेरा क्लब का ही बिजनेस है, तो बात अलग है। ठीक है, तो ये चीज अलग है। मेरा हेल्थ एंड फिटनेस फिटनेस का ही बिजनेस है, हेल्थ एंड फिटनेस का ही बिजनेस है, तो सेम लाइन ऑफ बिजनेस है, तब क्रेडिट मिल जाता है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं और किस किस चीजों में हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा। Miscellaneous I T C not available. Miscellaneous चीजें जैसे कॉम्पोजिशन स्कीम, आपको पता है कि हमारे पास दो ऑप्शन रहता है, या तो हम रेगुलर स्कीम में जाएं या हम कॉम्पोजिशन स्कीम में जाएं। कॉम्पोजिशन स्कीम में आप सामने वाले से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते और आईटीसी क्लेम नहीं कर सकते उस केस में। ओके, तो आईटीसी आपको कॉम्पोजिशन स्कीम में इसलिए नहीं मिलता क्योंकि रेट्स भी बहुत कम होता है, जैसे one percent, five percent, six percent depend करता है कि आप क्या हो, तो आउटपुट टैक्स का रेट बहुत कम है, तो आईटीसी गवर्नमेंट नहीं देती है। Personal use, obviously business use तो होना चाहिए। अगर आप पर्सनल यूज के लिए कोई भी चीजें खरीद रहे हो तो आपको आईटीसी बिजनेस में तो नहीं मिलेगा। फ्रॉड कर रहे हो तो उस केस में आपको आईटीसी गवर्नमेंट नहीं देगी। नॉन रेसिडेंट, अगर आप नॉन रेसिडेंट हो, इंडिया के रेसिडेंट नहीं हो, कभी कभार आते हो बिजनेस करके चले जाते हो, तो यार कभी कभी कभार आओगे, नॉन रेसिडेंट होगे तो उतना बेनिफिट क्यों मिलेगा तुमको, आईटीसी नहीं मिलेगी। ट्रैवल बेनिफिट टू एम्प्लॉय, अगर आप एम्प्लॉय को ट्रैवल बेनिफिट दे रहे हो तो उसमें आईटीसी नहीं मिलता है जब तक ऑब्लिगेटरी ना हो, जब तक कोई लॉ बोल रहा है कि आप देना ही पड़ेगा तो उस केस में आपको आईटीसी मिल जाएगा। जैसे हेल्थ इंश्योरेंस लेना ही पड़ेगा, अगर कोई पर्टिकुलर फैक्ट्री एक्ट बोलता है तभी आपको उसका क्रेडिट मिलता है। ओके, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट में बात करते हैं, हम लोग बात करते हैं आईटीसी अवेलेबल नहीं है वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट और construction of an immovable property on own account. इसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर सपोज कीजिए मैं skillshort का बड़ा ही शानदार ऑफिस कंस्ट्रक्ट कराती हूँ तो मुझे आईटीसी नहीं मिलता।
तो मुझे आईटीसी अवेलेबल नहीं है। तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट और कंस्ट्रक्शन में क्या अंतर है? वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट मतलब अपने स्पेसिफिकेशन के अनुसार कुछ बनाना, कंस्ट्रक्शन जो है वो हो सकता है स्पेसिफिकेशन के अनुसार ना हो, बना बनाया हुआ प्रॉपर्टी मिल जाए आपको, तो उस केस में आपको आईटीसी नहीं मिलता है ये दोनों के केस में, क्योंकि आप जानते होंगे शेड्यूल थ्री में ये लिखा हुआ है कि sale of land and building पे आउटपुट टैक्स नहीं है, वो सप्लाई माना नहीं गया है। तो अगर जिस केस में आउटपुट पे आपको टैक्स नहीं देना है तो आईटीसी क्यों मिलेगा? आईटीसी नहीं मिलेगा। When the services is availed by a contractor for being used in providing the works contract service, अब हो सकता है आप सेम लाइन ऑफ बिजनेस में हो, आपका कंस्ट्रक्शन का बिजनेस है, तो सब्जेक्ट टू सर्टन कंडीशन आपको आईटीसी मिल सकता है। For construction of plant and machinery, हो सकता है आप बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट नहीं करा रहे हो, प्लांट एंड मशीनरी कंस्ट्रक्ट करा रहे हो, जिससे आपको बिजनेस के लिए आप डायरेक्टली यूज कर रहे हो, तो in this case I T C available irrespective of line of business. कोई भी इंसान अपना प्लांट एंड मशीनरी कंस्ट्रक्ट करवाता है उसको आईटीसी मिल जाता है, कुछ भी लाइन ऑफ बिजनेस हो वो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। When the value of goods and services are not capitalized, in this case I T C is allowed. हो सकता है आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अपना जो भी है दिखा रहे एक्सपेंसेस, तो उसमें आईटीसी मिल जाएगा अगर वो रेवेन्यू नेचर का एक्सपेंस है। अगर आप बैलेंस शीट में उसे कैपिटलाइज कर रहे हो, एज अ फिक्स्ड एसेट दिखा रहे हो, जैसे बिल्डिंग में उसको ऐड कर रहे हो, तो उस केस में आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। तो ये आपको ध्यान रखना। तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के केस में ऐसे आईटीसी नहीं मिलता है, लेकिन अगर सेम लाइन ऑफ बिजनेस है तो मिल जाता है। तो एक नटशेल में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैम मोटर कार में मुझे आईटीसी नहीं मिलता है जनरली, लेकिन अगर तेरह परसेंट से ज्यादा सिटिंग कैपेसिटी का है तो मुझे आईटीसी मिल जाता है। तेरह या तेरह से कम है तो आपको कंडीशन देखना पड़ता है कि आप मोटर ट्रेनिंग स्कूल हो, क्या आप passenger transport, transportation of goods या सप्लाई कर रहे हो। अगर ये सारी चीजें कर रहे हो तो हो जाएगा आपको। General insurance, repair and maintenance, इसका भी आईटीसी नहीं मिलता है मोटर कार पे, सब्जेक्ट टू सर्टेन कंडीशन। अगर तेरह परसेंट से ज्यादा कैपेसिटी का तो ऑब्वियसली मिल जाएगा, तेरह परसेंट से कम या तेरह परसेंट का है तो हमें क्या देखना पड़ेगा, transportation of goods, transportation of passenger, motor training school supply कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या जनरल इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उस केस में हमको मिल जाएगा आईटीसी। अब फूड एंड बेवरेजेस में, आउटडोर केटरिंग में, ये सारी चीजों में आईटीसी हमें मिलता नहीं है। अगर हम आउटडोर केटरिंग की बात करें, फूड एंड बेवरेजेस की बात करें, cosmetic and life and health insurance, अगर सेम लाइन ऑफ बिजनेस है, मतलब उसी टाइप के बिजनेस में मैं हूं तो मुझे आईटीसी मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं गुड्स जो लॉस्ट हो गया, स्टोलन हो गया, राइट ऑफ हो गया, गिफ्ट के तरह मैंने दे दिया, अरे आउटपुट पे मैं टैक्स नहीं दे रही हूँ तो आईटीसी क्यों मिलेगा? आईटीसी नहीं मिलेगा।
ठीक है। अगर क्लब मेंबरशिप है, हेल्थ एंड फिटनेस से नहीं मिलेगा। और अगर composition scheme, personal use, non resident, travel benefit, तो ये सारी चीजों में हमें क्रेडिट नहीं मिलता है। होप सो आपको ये सेक्शन समझ में आया होगा। प्लीज कमेंट करिए आपको ये वीडियो कैसा लगा और ये स्टोरी जो मैंने आपको बताया आपको कनेक्ट हो रहा होगा और आपको याद हो रहा होगा। देखिए हम लोग इंटरव्यू में बहुत बार पूछते हैं ब्लॉक क्रेडिट बताओ, तो कोई बता नहीं पाता और ऊपर से बहुत सारे जन को पता नहीं रहता इसका आईटीसी नहीं मिलेगा, तो इसका रिपरकशन होता है, आपको नोटिस आ जाता है कि आपने क्रेडिट कैसे ले लिया। तो ये ध्यान में रखिए, क्योंकि G S T R two B जो ऑटो पॉपुलेट होता है उसमें तो दिखेगा कि आपको आईटीसी मिलना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में मोटर कार का आप आईटीसी मत लेना, आप देख के लेना सिटिंग कैपेसिटी क्या है, आपका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, सारा चीज देख के फिर आप आईटीसी लोगे। और एज एन अकाउंटेंट अगर आपको ये सेक्शन अच्छे से आता है तो आप इजीली वर्क कर पाओगे। Thank you so much guys, hope ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। प्लीज कमेंट करें और लाइक और सब्सक्राइब करें।